हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल nainschool पर हार्दिक स्वागत है। आज के अपने इस वीडियो में हम एक बहुत महत्वपूर्ण जानकारी आपके साथ शेयर करने वाले हैं जो जुड़ी हुई है AFT और आर्मी हेडक्वार्टर से लेकर। AFT issues notice for imprisonment to major general for defying court order. देखिए, AFT के आदेश ना मानने या उनकी पालना ना करने के कारण AFT ने नोटिस जारी किया है आर्मी हेडक्वार्टर में तैनात मेजर जनरल रैंक के एक अधिकारी को, और उनसे पूछा है कि क्यों ना आपको सिविल कारागार में डाल दिया जाए क्योंकि आपने कोर्ट के आदेश को नहीं माना है। बहुत महत्वपूर्ण जानकारी है और बहुत ही महत्वपूर्ण ये आर्टिकल है आप सभी के लिए। AFT को पावर मिलने के बाद आर्मी हेडक्वार्टर को नोटिस, जैसा आपको पता है कि 10 साल AFT प्रिंसिपल बेंच में केस चला, तब जाके पता चला कि देखिए AFT के पास जो है पावर्स हैं कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट करने के लिए। AFT आदेश न मानने पर जेल जाएंगे मेजर जनरल। जी हाँ, ये सवाल खड़ा हो गया है इस आर्टिकल के बाद। तो हम देखेंगे ये आर्टिकल और किस वजह से ये सारी बातें सामने आई हैं विस्तार से अपने आज के इस वीडियो में। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। देखिए, मैंने इसको हिंदी में कन्वर्ट कर दिया है। AFT के अदालती आदेशों की अवहेलना करने पर मेजर जनरल को कारावास का नोटिस जारी किया गया। AFT चंडीगढ़ पीठ ने पाया कि संबंधित अधिकारी को मामले की अद्यतन स्थिति दाखिल करने और व्यक्तिगत रूप से उपस्थित होने के निर्देश होने के बावजूद उन्होंने अदालत के आदेशों की अवहेलना की है। अब देखिए, देखते हैं, ये कल 2 सितंबर की न्यूज़ है। AFT चंडीगढ़ की पीठ ने पाया कि देखिए उन्होंने हमारी अवहेलना की है और न्यायमूर्ति सुधीर मित्तल और एयर मार्शल मानवेंद्र सिंह की खंडपीठ ने अपने आदेश में कहा कि एडीजी पीएसए को कारण बताओ नोटिस जारी किया जाए कि इस न्यायालय के आदेशों की लगातार जानबूझकर अवहेलना करने के उनके आचरण को ध्यान में रखते हुए उन्हें सिविल जेल में नज़रबंद करने का आदेश क्यों ना दिया जाए। मामले की अगली सुनवाई जो है 4 सितंबर को तय हुई है। वो सभी आपको पता है कि देखिए 4 सितंबर आपका आ गया है। फरवरी 2024 में एडीजी की एएफ को AFT के समक्ष लंबित मामले पर नवीनतम केस की स्थिति को देखते हुए हलफनामा दाखिल करने का निर्देश दिया गया था।
मामले की सुनवाई 8 अगस्त 2024 तक के लिए स्थगित कर दी गई थी, लेकिन इस स्थिति का हलफनामा दाखिल नहीं किया गया। अगर हम बात करें ये जो डेट थी, यहाँ तक आपको हलफनामा दाखिल करना था, उन्होंने हलफनामा दाखिल नहीं किया, जिसके कारण AFT ने अदालत की अवमानना के लिए नोटिस जारी कर दिया। देखिए, उसके बाद उन्होंने नोटिस भी जारी कर दिया और कहा कि देखिए जो वे अधिकारी हैं उनको व्यक्तिगत रूप से कोर्ट में पेश होना है, AFT के सामने पेश होना है। 30 अगस्त को AFT ने पाया कि उक्त आदेश के बावजूद जारी किए गए कारण बताओ नोटिस का कोई जवाब ना तो दिया और ना ही एडीजी जो है अदालत में उपस्थित हुए, जबकि उनकी ओर से एक अन्य अधिकारी द्वारा छूट मांगने के अनुरोध को भी अस्वीकार कर दिया गया था। यानी उनसे बोला कि देखिए आप इन प्रेजेंट आइए और हमें बताइए, लेकिन वो खुद नहीं आए, उनकी तरफ से दूसरे अधिकारी आए, उन्होंने बोला कि देखिए उनको आप मुझे दे दीजिए, बोल बता दीजिए जो बोलना है, वो नहीं आ सकते, तो उसको भी देखिए यहाँ पर अस्वीकार कर दिया गया था। अधिकारी के आचरण से स्पष्ट है कि उन्हें सक्षम न्यायालयों द्वारा जारी आदेशों का कोई सम्मान नहीं है। आज उनकी अनुपस्थिति का कारण कोई आधिकारिक प्रतिबद्धता नहीं बल्कि व्यक्तिगत आवश्यकता है। यह इस तथ्य से स्पष्ट है कि वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से उपस्थित हुए उनके अधीनस्थ अधिकारी ने कई बार पूछे जाने के बावजूद इसका खुलासा नहीं किया। पीठ ने फैसला सुनाया, इस प्रकार अवमाननाकर्ता इस अदालत के आदेशों की जानबूझकर अवज्ञा का दोषी प्रतीत होता है और न्यायालय की अवमानना अधिनियम 1971 के प्रावधानों के तहत दंडित होने का हकदार है। कारण बताओ नोटिस का कोई जवाब दाखिल नहीं किया जाना दर्शाता है कि 29 फरवरी 24 को पारित आदेश के बावजूद ना तो कोई एफिडेविट हलफनामा दाखिल करने का कोई स्पष्ट कारण नहीं है, कोई भी स्पष्टीकरण नहीं है। उल्लंघन कर कारण बताने के लिए अधिकारी भी मौजूद नहीं है और इस प्रकार इस आदेश के पास अदालत के पास उसे दंडित करना ही एकमात्र विकल्प बच जाता है। कानूनी विशेषज्ञ के अनुसार सर्वोच्च न्यायालय के साथ साथ उच्च न्यायालयों ने भी हाल ही में रक्षा मंत्रालय और सेना प्राधिकारियों के विरुद्ध कठोर टिप्पणियां की हैं, क्योंकि उन्होंने न्यायालयों में विकलांग सैनिकों के पक्ष में सशस्त्र बल प्राधिकरण द्वारा पारित आदेशों के विरुद्ध रिट याचिकाओं और अपीलों की बाढ़ ला दी है, जबकि ये आदेश पहले से ही मौजूद सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट के निर्णय के अनुसार ही दिए गए हैं। पूर्व सैनिक संगठनों ने रक्षा मंत्रालय की इस प्रवृत्ति की भी निंदा की कि वह AFT और हाई कोर्ट्स द्वारा उनके समक्ष पारित सभी निर्णयों में विकलांग सैनिकों, वृद्ध pension उपभोगियों और विधवाओं का सर्वोच्च न्यायालय तक घसीटती है। यानी देखिए, अगर पूर्व सैनिक जो संगठन है उनकी बात करें तो उन्होंने भी कहा कि देखिए जो AFT के खिलाफ, हाई कोर्ट के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में केसों की बाढ़ लगा रखी है और आज स्थिति यह है कि सुप्रीम कोर्ट में जो केस पेंडेंसी है वो अपने हाईएस्ट लेवल पर पहुंच गई है। उसके पीछे की वजह क्या है? उसके पीछे की वजह है अपने ही जजमेंट, सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट के खिलाफ भी यहाँ पर कभी रिट पिटीशन डाल देते हैं, कभी आप रिव्यू पिटीशन डाल देते हैं, कभी एसएलपी लेके आ जाते हैं। यानी आप चाहते हैं कि देखिए AFT और हाई कोर्ट के जजमेंट नहीं माने जाएं और सारे के सारे जजमेंट जो भी सरकार के खिलाफ हैं वो सुप्रीम कोर्ट में जाएँ। तो फिर AFT की स्थापना क्यों की गई थी? आप जब किसी के जजमेंट मानते ही नहीं हैं तो इनकी स्थापना करने का उद्देश्य क्या है? और ये अपने आप में कहीं ना कहीं एक बहुत ही गलत टेंडेंसी सरकार की बनती जा रही है और जिसका प्रभाव हमारे सैनिकों और पूर्व सैनिकों पर नहीं, सुप्रीम कोर्ट पर भी इतना पड़ गया है कि वो परेशान हो गया है कि देखिए इतने केसों की बाढ़ हमारे पास मत लेके आइए और जो हमने अपने लोअर कोर्ट्स बनाए हैं उनकी भी इतनी ही अहमियत है, इतनी ही उनको भी पावर है, आप उनकी बातों को मानिए। अगर सरकार ये चीज़ें मान जाती है तो देखिए बहुत अच्छा है, नहीं तो देखिए ये जो सिस्टम चला है ये बहुत ही ज़्यादा खतरनाक हो जाएगा पूरे देश की न्याय व्यवस्था के लिए। आपकी इसके बारे में क्या राय है और ये जानकारी आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। फिर मिलेंगे आपसे। जय हिंद, जय भारत।